नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher Solution के यूट्यूब चैनल पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ में। आज हम स्टार्ट करेंगे आपका यूनिट टू, जो कोई आपकी रहेगी growing up as a learner की, यानी कि अधिगमकर्ता का विकास। BEd 1st Year का आपका ये सब्जेक्ट रहता है। CCS University से बीएड कर रहे हैं या फिर माँ शाकुंभरी यूनिवर्सिटी से बीएड कर रहे हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको यूनिट वाइज करा रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट वो आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। इसलिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें। कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आपकी BEd 1st Year की, CCSU या फिर MSU की बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं यूनिट टू और देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन इसमें आपको इंपॉर्टेंट दिखाई देते हैं। पहला क्वेश्चन यूनिट टू में जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है कि मानव विकास की विभिन्न अवस्थाओं का संक्षेप में वर्णन कीजिए, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत की विवेचना कीजिए। ठीक है ना, तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहता है। ऐसे ही पूछा जा सकता है कि मानव विकास की कौन-कौन सी अवस्थाएँ हैं, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की विवेचना कीजिए। ठीक है, what are the stages of human development, discuss the पियाजे theory of cognitive development. तो ये क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका यह है कि किशोर अवस्था समस्याओं की अवस्था है, विवेचना कीजिए। एक शिक्षक किशोरों की समस्या का समाधान कैसे कर सकता है। ठीक है, adolescent period is a period of problem, discuss how can a teacher resolve the problems of adolescent. तो ये क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। ऐसे ही पूछा जा सकता है कि संज्ञान, अ, संवेगात्मक परिवर्तनों से उत्पन्न किशोरावस्था की समस्याओं की विवेचना कीजिए, explain the problems of adolescence due to emotional changes. तो ये क्वेश्चन आपका एक ही है, इंपॉर्टेंट रहता है। ठीक है, एक ही आंसर आपको लिखना है। ठीक है, कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो एक ही आंसर आपको लिखना है, ऐसे नहीं कि आप इसका अलग आंसर बना रहे हैं और उसका अलग, ऐसे नहीं करना है। एक ही आंसर आपको इन क्वेश्चन का तैयार करना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में उसको टिक कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है, एक किशोर का निर्देशन और परामर्श देते समय, एक किशोर को निर्देशन और परामर्श देते समय आप किन आधारभूत तथ्यों, तथ्यों को ध्यान में रखेंगे, भारतीय परिस्थितियों के संदर्भ में विवेचना कीजिए। ठीक है, what basic consideration would you keep in mind while giving a guidance and counselling to adolescent, discuss in the context of Indian situation. तो ये क्वेश्चन भी आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है कि विकास की विभिन्न अवस्थाओं का संक्षिप्त उल्लेख कीजिए, mention the various stages of development in brief. तो ये क्वेश्चन भी आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है।
वो आपका ये है कि किशोर अवस्था की समस्या लिखिए, ठीक है, या फिर ऐसे ही पूछा जा सकता है कि किशोर अवस्था जीवन का सबसे कठिन काल है, स्पष्ट कीजिए, ठीक है। Write down the problems of adolescence या फिर adolescence is very difficult period of life, explain. तो क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में उसको टिक कर लीजिएगा। बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, वो आपका ये है किशोर अवस्था की मुख्य विशेषताएं क्या हैं, what are the chief characteristic of adolescence. तो ये क्वेश्चन भी आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, वो आपका ये है कि बालक के भावात्मक विकास में शिक्षक की भूमिका, ठीक है, role of teacher in emotional development of child. तो ये क्वेश्चन भी आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। तो यही थे यूनिट टू के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि मैंने आपको बताए हैं growing up as a learner के, ठीक है। तो यूनिट टू आपकी कंप्लीट हो चुकी है, यूनिट वन में ऑलरेडी आपकी कंप्लीट करा चुका हूँ। किसी को अगर वीडियो नहीं मिल पा रही है चैनल पे, है ना, तो क्या करेंगे आप प्लेलिस्ट में चले जाएंगे, ठीक है। प्लेलिस्ट प्रॉपर बना दी गई है आपकी वीडियोस की, ठीक है, तो प्लेलिस्ट में जाके आप सारे वीडियो को वॉच आउट कर सकते हैं। 2023 की जो भी नई वीडियो है, ठीक है, वो ही आपको वॉच करनी है, ठीक है। 2023 की जो नई वीडियो डाली जा रही है यूनिट वाइज, ठीक है, वही आपको देखनी है, क्योंकि हमारे चैनल पे 2022 की पुरानी वीडियो भी है, ठीक है। तो ज़्यादा हो सके तो आप 2023 की ही नई वीडियो देखिएगा, क्योंकि पुरानी में अगर थोड़ी बहुत कमी होंगी तो उनको 2023 में पूरा किया जाएगा। वैसे तो 2022 की भी वीडियो काफ़ी अच्छी हैं, क्योंकि उनसे भी काफ़ी कंटेंट लास्ट ईयर आया था, ठीक है, 95% से 100% का कंटेंट भी 2022 में हमारी वीडियो से आया था। लेकिन इस बार कोशिश की जाएगी कि 2023 में पूरा का पूरा एक एक क्वेश्चन आपके 2023 की वीडियो से आए, है ना। जो थोड़ी बहुत कमियां रह गई होंगी वो हम 2023 में पूरा करेंगे, ठीक है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें। और चैनल पे नए हैं तो टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। CCS University से BEd कर रहे हैं तो CCS University के ग्रुप में जुड़िएगा, ठीक है। और MSU से कर रहे हैं तो MSU group के टेलीग्राम ग्रुप में जुड़िएगा, ठीक है। तो अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा, और चैनल पे नए हैं तो जमे रहिएगा, जुड़े रहिएगा, अपना ध्यान रखिएगा। और नमस्ते, टाटा, थैंक यू, धन्यवाद।